कुम करण का गाउं जहां रहते थे कुम करण की रिष्टदार जागने वालों देखो महीनों सोता ही रहता है ये गाउं पूरी दुनिया हैरान इस गाउं के लोगों को देखकर आपको रामायन काल के कुम करण की याद आ जाएगी इस गाउं के लोग सोने के लिए मशूर है ये गाउं है उत्री कजाकिस्तान में और इसका नाम है कालाची इस गाउं में लोग रहसमें तरीके से सो जाते हैं साल 2010 में इस गाउं के लोगों के साथ ये घड़ना अचानक हुई और इसके बाद गाउं के लोगों के साथ ऐसा होने लगा दुनिया कई तरह के रहसे में उसे भरी पड़ी है ऐसे कई चीजे हैं जिनका जवाब आज तक कोई नहीं दे पाया है वैज्याने भी ऐसी कई रहसे में पहीलियों का जवाब दूनते हुए ठक जादे हैं कुछ ऐसा ही रहसे चिपा है कजाकिस्ताद के इस अनोखे गाउं में यहां की लोग कई-कई दिनों तक सोते रहते हैं उत्रिक अजाकिस्तान के कलाची गाउं की लोग रहसमें तरीके से सोने की बिमारी से पीड़ित हैं जब ये लोग एक बार सो जाते हैं तो कई दिनों या महीनों तक नहीं उटते इस कारण से बाहर की लोग यहां के निवासियों को कुम्ब करण का रिष्टदार कहते हैं साल 2010 में बच्चे अचानक स्कूल में गिर गए थे और सोने लगे थे इसके बाद इस बिमारी की शिकार लोगों की संक्या बढ़ने लगी तबी से वेग्यानिक इस गाउं पर रिसर्च कर रहे हैं रहस्यमें तरीके से सोने की वज़े से इस गाउं को स्लीपिंग हालो भी कहा जाने लगा है यहां की आबादी करीब 600 है और इस बिमारी से गाउं के लगबग 14 प्रतिशत लोग पीडित है सबसे ज़्यादा चौकाने की बात यह है कि जिनको भी यह बिमारी है उनको पता ही नहीं चलता कि वह सो गए है मतलब यह कि लोग कहीं भी सोते हुए पाए जाते हैं जैसे कि मार्केट, स्कूल, सडकों, पार्कों कहीं भी नींद आ जाती है जब कोई इनसान सो जाता है तो उसे जगाने की कोशिश भी नहीं करते हैं क्योंकि अब समत चुके हैं कि ऐसा होना सामाने है शरीर की सबी क्रियाएं सामाने होती है और सांस बड़िया से चल रही होती है सोने के बार जब इनसान उठता है तो उसमें कुछ खास बदलाव आ जाते है जैसे की उसके शरीर में बहुत अधिक दर्द होने लगता है उसे कुछ याद नहीं रहता और बॉडी में खुब अकड़न होती है इस गाउं में ऐसा क्यूं हो रहा है इसके बारे में अभी भी वेग्याने खोच कर रहे है अपनी इस खास कूबी के लिए दुनिया भर में ये गाउं मशूर है न्यूस पुराण झाल